पूरे भारत वर्ष में दीवाली का परो बड़ी ही धुन नाम से बनाया जाता है। इस रोस्मी प्रकाश का पर्व कहते हैं ये पर्व का रटिक मास की अमाशक बनाई-गाता है। उनके साथ में भगवान गरेश की तथा कुषख साथ ही सिर्शति का पूझत है और भगवान कुभेर का पूझन होता है प्रमुक्ता से देवी लक्षमी करें और उनके पूझन से हमाई घर पर धन धानने की व्रद्धी हो इसलिए हम भगवाती देवी लक्षमी का पूजन करते हैं उनको नाना प्रकार के भोग लगाते हैं और उनसे वर्दान मांगते कि है लक्षमी देवी आप सदेव हम पर साहे रहें इस प्रकार दीपा ली का तेवार हम बनाते हैं और घरों में हर अपने घर के अच्छे से सफाई करते हैं अच्छता रखते हैं और दिप आधी लगाते हैं यह किस लिए किया जाता है क्या इस संबंद में अपने बात करते हैं तो देभी लख्ष्मी का कहा गया है कि लख्ष्मी महीं निवास करती है जव पर फच्छता होती है शफाई होती है तो दिपावली से पहले भारती सनातन को मानने वाले सभी वेक्ती अपने घरों को रंग रोगन करने लगते हैं घर से पूड़ा कच्रा निकालने लगते हैं और घर की सफाई करते हैं और घर को प्रकास के पर रवद इसे दिपावली को माना जाता है अपने घरों में प्रकास की नहीं नहीं वस्तुएं लगाते हैं रंगीन जालरों से और दिपों से और अनेक प्रकार की एलेक्रिक आइटमों से और लाइटों से अपने घर को सजाते हैं और बड़ी धूम से ये पुरे भारत वर्ष में आपने जाता है विशिभावली की दिन पुरानी तूटी फूटी वस्तू को अपने घर पर न लावे सेकेंड हिंड वस्तू उप्योग करीवी किसी दूसरे की वस्तू अपने को खरीद के इस दिन नहीं लाना चाहिए और कहा जाता है कि काली वस्तू है जो काला रंग होता है नकारात्मकता का प्रतीक होता है काली वस्तू है इस दिन खरीद के घर में नहीं लाना चाहिए ये असुपता का प्रतीक माना जाता है और कहा जाता है कि अपनी ये घटना से जुड़ी भी कोई वस्तू हो तो उसे भी घर में नहीं लाना चाहिए यह दिपावली का दिन अत्यांची सूप कहा गया है और देवी लक्षमी की प्रसंदता के लिए कहा जाता है इसलिए इस दिन विशेश करिये बातों का धियान रखना चाहिए कि गलत वस्तु जिससे हमारी पुरानी बुरी यादे जुड़ी हो इसी वस्तु हमाई घर पर ना आवे पुरानी कोई वस्तु हमाई घर पर ना आवे और काले रंग की वस्तु हमाई घर पर कोई ना आवे देवी लक्षमी की प्रसनता के लिए बनायना चाहिए कहा जाता है कि इस दिन देवी लक्षमी घर घर आ करके निवास करती है और अपने आँ भक्तों पर आशिरवाद बनाये रखती है और देवी लक्षमी से प्रातना करना चाहिए कि हैं देवी आप हमाँ यहाँ पर इसी कारदेवी से प्रास्ना करकर के उनका पूजन में भोग फल आदी लगा करकर उनको प्रसंदता की कामना करना चाहिए